दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Online Adda For Study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को Online Adda For Study channel के माध्यम से दी जाती है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कई बड़ी और लेटेस्ट अपडेट के बारे में, तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि आपको रियल ऑथेंटिक जानकारियों की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ। अब खत्म होगी केवीएस इंटरव्यू की टेंशन, Physics Wallah लेकर आए हर मुश्किल का सॉल्यूशन। अगर आप KVS, PRT, TGT and PGT किसी भी एग्जाम के इंटरव्यू की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो टीचिंग वाला लेकर आए हैं आपके लिए उन्नति बैच, जिसमें आपको मिलेगा लाइव लेक्चर, क्लास नोट सिर्फ सेवन डबल नाइन में। अगर आप Unnati batch with mock test interview batch लेते हैं तो आपको मिलेगा live lecture plus class note plus आपको थ्री मॉक इंटरव्यू देखने के लिए मिलते हैं जो कि आपके वन ऑन वन होंगे, और साथ ही आप सभी पार्टिसिपेट कर पाओगे पैनल डिस्कशन में विद एक्सपर्ट फैकल्टीज के साथ, जो कि आपको मिलेगा वन ट्रिपल नाइन में। तो देर किस बात की, जल्दी से ज्वाइन करें एंड अपने आप को बनाएं इंटरव्यू के लिए परफेक्ट। और अगर आप मेरा कोड यूज करते हैं OA100 तो आपको मिलेगा हंड्रेड रुपीज़ का इंस्टेंट डिस्काउंट। बैच ज्वाइन करने के लिए लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, लिंक पे क्लिक करें और अभी ज्वाइन करें। तो शुरुआत करते हैं सबसे पहली अपडेट के साथ। बात की जाएगी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर, फिर हम बात करेंगे UP TGT PGT के बारे में। उनहत्तर हज़ार को लेकर दो अलग-अलग मामले हैं। पहला है उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर सरकार के माध्यम से छुपाए गए रिकॉर्ड के बारे में, साथ ही चयनित छात्रों को लेकर। फिर उसके बाद हम बात करने वाले हैं शिक्षा मंत्री, इसके अलावा अधिकारियों को जेल के बारे में। तो वीडियो को पूरा देखें जिससे कि जानकारी पूरी मिले। जैसा कि आप जानते हैं कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अंदर आरक्षण घोटाले को लेकर सरकार के माध्यम से कई ऐसी जानकारियां थी जिनको छुपाया गया था। इस बात को लेकर कई आरक्षित वर्गों के अभ्यर्थियों के माध्यम से समय-समय पर जानकारी दी गई थी, लेकिन सरकार ने इस बात को नहीं माना कि उनके माध्यम से कोई भी मुद्दा नहीं छुपाया गया। जब मामला कोर्ट में गया तो कोर्ट के माध्यम से भी इस मुद्दे को स्वीकार किया गया कि सरकार ने कई ऐसे रिकॉर्ड हैं जिनको छुपाया है, जबकि सरकार के पास में पूरा अधिकार है उन रिकॉर्ड को सार्वजनिक करने का और उनके पास रिकॉर्ड होने का भी, क्योंकि उन्हीं के माध्यम से भर्ती की गई है तो सभी रिकॉर्ड उनके पास होंगे। लेकिन बावजूद इसके सरकार के माध्यम से ये सभी के सभी जो रिकॉर्ड हैं वो छुपाए गए और इसी का परिणाम देखने के लिए मिला कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की पूरी सूची रद्द कर दी गई। यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती को लेकर हाईकोर्ट के फैसले की अगर बात की जाए तो 6800 की सूची तो रद्द हो ही गई है, लेकिन जो पहले से उनहत्तर हज़ार पदों पर सूची जारी की गई थी अब उसकी समीक्षा भी देखने के लिए मिलेगी, मतलब उसको रिव्यू किया जाएगा और जो विसंगतियां देखने के लिए मिली उनको दूर किया जाएगा। कुछ नए अभ्यर्थी जोड़े जाएंगे, कुछ पुराने अभ्यर्थी बाहर किए जाएंगे। अब पुराने अभ्यर्थी जो पहले से चयनित शिक्षक हैं उनके ऊपर भी तलवार लटकी हुई है, क्योंकि उनकी जो नियुक्ति थी वो कोर्ट के अधीन थी। मैं आपको समझाता हूँ, यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलेगा कि कोर्ट के अंदर नहीं पेश किए गए रिकॉर्ड। कोर्ट ने अफसोस जताते हुए कहा कि सरकार के माध्यम से अभ्यर्थी व उनके आरक्षण का जो विवरण है और साथ ही उनका जो स्कोर है वो तक यहाँ पे पेश नहीं किया गया है। और यही सबसे बड़ा विवाद था। मामला यह था कि सरकार के माध्यम से ना तो छात्रों की कैटेगरी बताई गई, ना गुणांक बताया गया और ना ही उनके आरक्षण का जो विवरण है वो दिया गया था। इसको लेकर कई छात्रों ने पहले भी सरकार के सामने मांग रखी थी, लेकिन सरकार इस मुद्दे को सुनने के लिए तैयार नहीं थी। अब जब कोर्ट के माध्यम से मामले को लेकर जानकारी मांगी गई तो वहां पे भी सरकार कुछ देती हुई दिखाई नहीं दी, क्योंकि असली घोटाला तो यहीं पे देखने के लिए मिला था। क्योंकि अगर आपका गुणांक नहीं बताया जाएगा, कैटेगरी नहीं बताई जाएगी, सुपर टीईटी के नंबर नहीं बताए जाएंगे, तो बहुत सारे घोटाले होने की संभावनाएं बनेंगी। इसी को लेकर यहाँ पे भी बहुत सारी जानकारी दी गई है, लेकिन जो सबसे ज़्यादा काम की बात है वो यहाँ पे आप सभी को देखने के लिए मिलती है। कोर्ट ने अपने फैसले में सरकार को इस बात की छूट दी है कि वह चयन सूची की समीक्षा करने के कारण प्रभावित होने वाले शिक्षकों को समायोजित करने या फिर अलग से नीति बना सकती है। लेकिन एक मामला यहाँ पे ये भी लिखा हुआ है कि अदालत ने कहा है कि ये जो जिम्मेदारी वो अफसरों की थी, लेकिन अब जो अभ्यर्थी पहले से चयनित हुए हैं ऐसे में उनको भी समझना पड़ेगा कि उनकी जो नियुक्ति थी वो कोर्ट के अधीन देखने के लिए मिली थी। सरकार किसी की होती नहीं है, आप जानते हैं उनहत्तर हज़ार के अलावा शिक्षा मित्रों के साथ क्या-क्या देखने के लिए मिला था। हालांकि इनकी जो नियुक्ति देखने के लिए मिली थी वो कोर्ट के अंतिम आदेशों के अधीन चल रही है और यही चयनित हो चुके शिक्षकों के लिए सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट भी है, क्योंकि इनको जब यहाँ पे नियुक्ति दी गई थी तो एफिडेविट लिया गया था सौ रुपये वाला, जिसमें साफ-साफ शब्दों में लिखवाया गया था कि भाई आपकी जो नियुक्ति की जा रही है वो उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती की तमाम उन याचिकाओं के अधीन है और उस पर जो भी निर्णय आएगा उसके आधार पर आपकी जो नियुक्ति है वो यहाँ से प्रभावित हो सकती है। अब जो निर्णय है वो आ चुका है, देखना ये होगा कि सरकार इस मुद्दे पे क्या करती है, क्या इनको समायोजित करती है या फिर जो इनकी नियुक्ति की गई थी उसके आधार पर फैसला लेती है। लेकिन ये होगा तीन महीने के बाद या फिर जब तक सरकार नई चयन सूची नहीं बना लेती है तो। लेकिन इसी के साथ अगर बात की जाए उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती रद्द हो जाने से एक बड़ा हंगामा फिर से शुरू हो चुका है। पहला है 6800 को लेकर, जो 6800 के अंदर चयनित थे उनका कहना है कि सरकार ने उनके साथ धोखा किया है, नियुक्ति मिलने के बजाय उनकी सूची भी रद्द हो गई। तो वहीं दूसरी तरफ दूसरे छात्रों का कहना है कि चलो इस बात को तो ध्यान में रख लिया कि उनहत्तर हज़ार में घोटाला हुआ, लेकिन जिन्होंने घोटाला किया उनके ऊपर क्या कार्रवाई होनी चाहिए, चाहे वो पुराने शिक्षा मंत्री हों या फिर जो अधिकारी, क्योंकि पुराने शिक्षा मंत्री के माध्यम से अपने तमाम इंटरव्यू के अंदर कहा जाता था कि उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में कोई घोटाला नहीं हुआ है, कोई घोटाला नहीं हुआ है, कोई विसंगति नहीं हुई है। बाद में जाते जाते उनके माध्यम से घोटाला स्वीकार कर लिया गया। अब उनको लेकर यहाँ से जो मांग है वो उठनी शुरू हो चुकी है।
जैसा कि आप सभी को ट्विटर पे देखने के लिए मिल जाएगा कि कोर्ट के माध्यम से स्पष्ट कर दिया गया कि योगी सरकार ने शिक्षक भर्ती में व्यापक घोटाला किया है। सरकार ने एक बार फिर से ओबीसी, एससी, एसटी के हक अधिकार पर प्रहार किया है और उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती में आरक्षण चोरी देखने के लिए मिली है और 6800 की जो लिस्ट है वो भी कोर्ट के माध्यम से रद्द हो गई है। नीचे आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा कि 6800 को लेकर एक अभ्यर्थी के माध्यम से गलत कदम भी उठाया गया है, जिसको लेकर अभ्यर्थी ने कमेंट करके जानकारी दी है। यहाँ पे आज की तारीख में देखने के लिए मिल जाएगा कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण घोटाले को लेकर अभ्यर्थी पहुंचे शिक्षा मंत्री आवास, जिसको लेकर अभ्यर्थियों के माध्यम से शिक्षा मंत्री आवास का घेराव किया गया, जैसा कि आप सभी इमेजेस के माध्यम से देख पा रहे हैं। इसी के संबंध में यहाँ पर भी देखने के लिए मिलेगा कि कोर्ट के माध्यम से मान लिया गया है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में घोटाला हुआ है, बड़े स्तर पर बेईमानी देखने के लिए मिली है और लगभग लगभग यहाँ पर सीटों के बारे में भी जानकारी दी गई है। अब विवाद ये है कि आप जानते हैं उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती को लेकर जिनके माध्यम से घोटाला किया गया उनका क्या होगा। अब तो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण घोटाला हुआ है, इसे कोर्ट ने भी मान लिया है, तो ऐसे में तत्कालीन शिक्षा मंत्री और अधिकारियों को जेल भेजा जाना चाहिए, ऐसा कहना है हरिराम मौर्य जी के माध्यम से। उन्होंने इस मुद्दे को टैग किया है। तमाम अधिकारी, तमाम सरकार के जो भी आला अधिकारी हैं या फिर उच्च पदों पर बैठे हुए हैं, उनके माध्यम से मांग की गई है कि जो पुराने शिक्षा मंत्री, इसके अलावा जो अधिकारी थे जिनके माध्यम से उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती करवाई गई थी, उनके खिलाफ क्या कार्रवाई होगी, ये भी एक बड़ा मुद्दा है। बात कर लेते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है UP TGT PGT exam date को लेकर, क्योंकि कई दिनों से अभ्यर्थी पूछ रहे थे कि यूपी टीजीटी पीजीटी को लेकर क्या अपडेट है। लगातार अभ्यर्थी ऐसे में टीजीटी पीजीटी की प्रिपरेशन करें, लेकिन परीक्षा न होने से अभ्यर्थी और भी ज़्यादा डिमोटिवेट हैं। वर्तमान में टीजीटी पीजीटी को लेकर अगर बात की जाए तो चयन बोर्ड के माध्यम से तो कुछ होने की संभावना दिखाई नहीं दे रही है, क्योंकि चयन बोर्ड में सदस्य नहीं है और बिना सदस्यों की परीक्षा होगी नहीं। आने वाले अगले महीने चयन बोर्ड के चेयरमैन भी रिटायर हो जाएंगे और पूरे तरीके से चयन बोर्ड पर ताला लटक सकता है। इसी बीच अगर बात की जाए नए आयोग को लेकर, तो अभी तक सरकार के माध्यम से नए आयोग को भी मंजूरी नहीं दी गई है, जिसके चलते टीजीटी पीजीटी की जो परीक्षा है वो अधर में लटकी हुई है। मैंने आप सभी को दो चार दिन पहले भी बताया था कि जो आपकी ये परीक्षा देखने के लिए मिलेगी अब ये नए आयोग के माध्यम से ही होगी और जब आपका नया आयोग बनेगा उसके एक या डेढ़ महीने के बाद परीक्षाओं का आयोजन शुरू होगा। अभी तक चूंकि नया आयोग नहीं बना है और ना ही इसके बारे में कोई आधिकारिक घोषणा हुई है कि कब तक ये ज़मीनी स्तर पर होगा, तब तक टीजीटी पीजीटी परीक्षा करा पाना चयन बोर्ड के लिए तो बिल्कुल भी मुमकिन नहीं है और नए आयोग के से तो तभी होगी जब वो आयोग बनेगा। तो ऐसे अभ्यर्थी जिनके मन में ये सवाल है कि TGT PGT परीक्षा कब तक देखने के लिए मिलेगी, कब तक होने की संभावना है। तो मान कर के चलें कि आपके पास दो या तीन महीने का समय अभी भी बाकी है। आप चाहें तो अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं या फिर आप दूसरी भर्तियों के साथ साथ भी यहाँ पे कवर करते हुए आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि अभी तक जो चयन बोर्ड के माध्यम से परीक्षा होने की संभावना थी वो पूरे तरीके से ख़त्म हो चुकी है। सरकार नए सदस्य भेजने के लिए अभी तक तैयार नहीं है। अगर भविष्य में ऐसा कुछ करती है तो शायद हो जाए, लेकिन लगता नहीं है कि वो चेयरमैन और सदस्यों को भेजेंगे। अब वो सीधा ही नया आयोग बनाएंगे और उसके माध्यम से इस परीक्षा को करवाएंगे। अभी आपके पास कम से कम दो से तीन महीने का समय बाकी है, उसके बाद डिसाइड होगा कि आपकी परीक्षा कब होने वाली है। ये कोई परीक्षा की तारीख नहीं होगी। फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से इतना ही। Thank you for watching this video.